नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study IQ GK पर। आज मैं आपके लिए September 2021 के टॉप 50 करंट अफेयर्स के क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूं। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राज्यसभा के नए महासचिव कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी पीपी के रामचर्यालु। पीपी के रामचर्यालु राज्यसभा के नए महासचिव बने हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में ना बात हुई है राज्यसभा की, तो राज्यसभा के बारे में जान लेते हैं। राज्यसभा में सदस्यों की जो अधिकतम संख्या होती है फ्रेंड्स वो 250 होती है, ये आपने याद रखना है। और राज्यसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है प्रेजेंट में, वो है 245। राज्यसभा के सदस्यों का जो निर्वाचन होता है फ्रेंड्स वो किस पद्धति द्वारा होता है? अप्रत्यक्ष चुनाव पद्धति द्वारा। राज्यसभा के सभापति कौन होते हैं? उपराष्ट्रपति होते हैं। राज्यसभा के उपसभापति कौन होते हैं? वो होते हैं फ्रेंड्स राज्यसभा के सदस्यों में से। नेक्स्ट क्वेश्चन, 30 अगस्त 2021 को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहां पर लड्डू वितरण योजना का शुभारंभ किया है? सही आंसर है ऑप्शन डी गांधीनगर। गुजरात की राजधानी है गांधीनगर। यहाँ पर अमित शाह जो कि हमारे देश के केंद्रीय गृह मंत्री हैं, इन्होंने लड्डू वितरण योजना का शुभारंभ किया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं और क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने गुजरात के गांधीनगर में गर्भवती महिलाओं के लिए पौष्टिक लड्डू वितरण योजना का शुभारंभ किया है। इस योजना का उद्देश्य है लगभग 7000 गर्भवती महिलाओं को कुपोषण से लड़ने के लिए स्वयंसेवी संस्थाओं के माध्यम से बच्चे के जन्म तक हर माह 15 पौष्टिक लड्डू मुफ्त मिलेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, विश्व नारियल दिवस यानी कि वर्ल्ड कोकोनट डे कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी 2 September को विश्व नारियल दिवस के रूप में मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य नारियल की खेती और उत्पादकता को बढ़ावा देना है और विश्व स्तर पर नारियल की खेती के प्रति लोगों को जागरूक करना है। और फ्रेंड्स, अगर हम बात करें विश्व नारियल दिवस 2021 की थीम की, तो वो है एक सुरक्षित, समावेशी, लचीला और टिकाऊ नारियल समुदाय का निर्माण कोविड नाइन्टीन महामारी और उससे परे। अगला क्वेश्चन है, 18,600 फुट की ऊंचाई पर दुनिया की सबसे ऊंची सड़क का उद्घाटन कहाँ किया गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी लेह। लद्दाख की राजधानी है लेह। यहाँ पर 18,600 फुट की ऊंचाई पर दुनिया की सबसे ऊंची सड़क का उद्घाटन किया गया है। लेह को पैंगोंग झील से जोड़ने वाली सामरिक रूप से महत्वपूर्ण सड़क का उद्घाटन लद्दाख के सांसद जामयांग सेरिंग नामग्याल ने किया है। 18,600 फीट की ऊंचाई पर केला दर्रे से गुजरने वाला मार्ग दुनिया का सबसे ऊंचा वाहन चलाने योग्य मार्ग होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। असम कैबिनेट ने राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर क्या रखा है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी औरंग राष्ट्रीय उद्यान नया नाम हो गया है राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान का। नेक्स्ट क्वेश्चन, एस्टोनिया देश के नए राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट कौन बने हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन बी अलार करीस एस्टोनिया के नए राष्ट्रपति बने हैं। बात फ्रेंड्स यहाँ पे एस्टोनिया की हुई है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, एस्टोनिया जो है यूरोप महाद्वीप में स्थित है। एस्टोनिया की राजधानी है तालिन, करेंसी है यूरो और राष्ट्रपति हैं अलार करीस, जो कि हमारा क्वेश्चन भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लद्दाख सरकार ने डैश को राजकीय पशु और डैश को राजकीय पक्षी घोषित किया है। सही आंसर है ऑप्शन ए हिम तेंदुआ जो है फ्रेंड्स ये लद्दाख का राजकीय पशु बना है और काली गर्दन वाली क्रेन जो है ये राजकीय पक्षी घोषित किया गया है लद्दाख का। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है इसका option B, option A JB Mohapatra CBDT के नए अध्यक्ष बने हैं। याद रखना आपने जेबी महापात्रा। बात सीबीडीटी की हुई है, central board of direct taxes full form होता है। 1924 में स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में मुख्यालय है और अध्यक्ष हैं जेबी महापात्रा, जो कि हमारा क्वेश्चन भी था। मैं जितने भी क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आया हूँ सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लेकर आया हूँ। अगर आप किसी भी एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स, ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगी। और मेरी हमेशा कोशिश फ्रेंड्स ये रहती है कि मैं आपको कम टाइम में सबसे ज़्यादा कॉन्टेंट दूँ। और फ्रेंड्स आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि अगर आपने डेली करंट अफेयर पढ़ना है हर एग्जाम के लिए, तो हमारा ना अलग से करंट अफेयर का चैनल है जहाँ पे डेली करंट अफेयर्स पढ़ाया जाता है बिल्कुल फ्री में और डिटेल वाला पीडीएफ दिया जाता है हर दिन। तो इस चैनल पर आप जाके डेली करंट अफेयर पढ़ सकते हो। नाम है current affairs by Ravi. YouTube पे जाके सर्च करो और इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो आप। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। केंद्रीय राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड यानी कि आरआईएनएल के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक यानी कि सीएमडी कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी अतुल भट्ट जो हैं ये सीएमडी बने हैं राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड के। बात यहाँ पे आरआईएनएल की हुई है, मुख्यालय है विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में और सीएमडी है अतुल भट्ट, जो कि हमारा क्वेश्चन था। अगला question, bird photographer of the year 2021 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है option A Alejandro Prieto. Alejandro Prieto ने bird photographer of the year का खिताब जीता है। मैक्सिकन के फोटोग्राफर एलेजांद्रो प्रीतो ने bird photographer of the year 2021 का खिताब संयुक्त राज्य अमेरिका और मैक्सिको के बीच कांटेदार तार क्लेड सीमा की दीवार पर घूरते हुए एक बड़े रो, रोडनर रोडरन की तस्वीर को कैप्चर करने के लिए जीता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सुमित अंतिल ने टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भाला फेंक स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए स्वर्ण पदक जीता है। सुमित अंतिल ने फ्रेंड्स टोक्यो पैरालंपिक में भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता है, ये आपने याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। भारत के सुमित अंतिल ने टोक्यो पैरालंपिक में पुरुषों की भाला फेंक एफ चौंसठ फाइनल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है और इस प्रक्रिया में अड़सठ पॉइंट पचपन मीटर का नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है। तेईस वर्षीय सुमित हरियाणा के सोनीपत के रहने वाले हैं। बात फ्रेंड्स यहाँ पे टोक्यो पैरालंपिक 2021 की हुई है। एक्चुअली फ्रेंड्स ये 2020 वाला है, लेकिन 2020 में ना होकर कोरोना वायरस के कारण 2021 में हुआ है। 2021 में होने वाला ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक 2020 का आयोजन जापान की राजधानी टोक्यो में हुआ है। इससे पहले इसका आयोजन 2020 में होना था, लेकिन कोरोना वायरस के कारण 2021 में आयोजित हुआ है और 2020 पैरालंपिक का सोलहवां संस्करण आयोजित हुआ है, ये भी आपने याद रखना है। भारत की तरफ से चौवन खिलाड़ी शामिल हुए हैं। 2020 टोक्यो पैरालंपिक का जो शुभंकर है वो है सोमाइटी। और मैं आपको बता दूं पहला ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक जो हुआ था 1960 इटली की राजधानी रोम में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश के नए उपचुनाव आयुक्त कौन बने हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन सी श्रीकांत टी जो हैं देश के नए उपचुनाव आयुक्त नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अफ्रीका अफ्रीकी मूल के लोगों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस पहली बार कब मनाया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी 31 अगस्त को अफ्रीकी मूल के लोगों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया है पहली बार। अफ्रीकी मूल के लोगों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस पहली बार 31 अगस्त को मनाया गया है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य दुनिया भर में अफ्रीकी डायस्पोरा के असाधारण योगदान को बढ़ावा देना और अफ्रीकी मूल के लोगों के खिलाफ सभी प्रकार के भेदभाव को खत्म करना है। Next question, back to roots नामक पुस्तक किसने लिखी है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी तमन्ना भाटिया ने बैक टू रूट्स नामक पुस्तक को लिखा है। अगला question, fit India mobile app को किसने लॉन्च किया है? सही आंसर है ऑप्शन बी अनुराग ठाकुर ने फिट इंडिया मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने फिट इंडिया कार्यक्रम के दो साल पूरे होने पर व्यक्तिगत प्रशिक्षण सह फिटनेस मार्गदर्शन वाले फिट इंडिया मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है, पोषण माह किस महीने में मनाया जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन ए September माह में। पोषण का फुल फॉर्म है prime minister's overarching scheme for holistic nutrition. Poshan Abhiyan देश के बच्चों, किशोरियों, गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं के लिए पोषण में सुधार के लिए भारत सरकार का प्रमुख कार्यक्रम है और यह अभियान कुपोषण की समस्या की ओर देश का ध्यान आकर्षित करेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और जर्मनी की नौसेनाओं ने 26 अगस्त 2021 को कहां संयुक्त सैन्य संयुक्त नौसेना अभ्यास आयोजित किया है? सही आंसर है ऑप्शन डी अदन की खाड़ी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुफ्त पानी योजना यानी कि फ्री वाटर स्कीम शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? आंसर है ऑप्शन डी गोवा जो है ये मुफ्त पानी योजना शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बना है। गोवा सरकार ने राज्य की जनता को मुफ्त पानी देने का फैसला किया है। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने इसकी घोषणा करते हुए कहा है कि गोवा देश का पहला राज्य होगा जहां लोगों को मुफ्त पानी मिलेगा। बात यहाँ पे गोवा की हुई है। 30 मई उन्नीस सौ सतासी को स्थापना हुई थी। पणजी में राजधानी है। प्रमोद सावंत गोवा के मुख्यमंत्री हैं और गवर्नर हैं P S Sreedharan Pillai. Next question कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, बिम्स्टेक बिम्स्टेक देशों के कृषि विशेषज्ञों की आठवीं बैठक की मेजबानी किस देश ने की है? सही आंसर है ऑप्शन ए भारत ने। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के महानिदेशक डॉक्टर त्रिलोचन महापात्रा ने इस बैठक की अध्यक्षता करी है, ये आपने याद रखना है। आठवां संस्करण आयोजित हुआ है बिम्स्टेक का 2021 में। बिम्स्टेक की बात कर लेते हैं, हिंदी में तो मैंने फुल फॉर्म बता दिया, बता देता हूँ, इंग्लिश में बता देता हूँ। Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. 6 जून 1997 को स्थापना हुई थी। बांग्लादेश ढाका में मुख्यालय है। सेक्रेटरी जनरल हैं तेंजिन लैकफेल। सात सदस्य देश हैं बिम्स्टेक के, बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड। ये भी आपने याद रखना है। फ्रेंड जितनी भी आपको मैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ सब अपने आप में क्वेश्चन है और एग्जाम में पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स एक आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये कि जल्दी ना हमारी बुक लॉन्च होने वाली है जीके की। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स, हमारी बुक जो होगी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगी। हमने बहुत मेहनत करी है। एटी टू नाइन्टी परसेंट जो क्वेश्चन होंगे डायरेक्टली आपको हमारी बुक से देखने को मिल जाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, इलेक्ट्रॉनिक कचरे से निपटने के लिए ई सोर्स नामक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म किस आईआईटी संस्थान ने विकसित किया है? सही आंसर है ऑप्शन डी आईआईटी मद्रास ने। आईआईटी मद्रास ई सोर्स नामक एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म विकसित कर रहा है जिसका उपयोग इलेक्ट्रॉनिक कचरे से निपटने के लिए किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राबो बैंक की 2021 वैश्विक शीर्ष 20 डेयरी कंपनियों की सूची में किस भारतीय डेयरी कंपनी ने अठारहवां स्थान हासिल किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए अमूल ने। और फ्रेंड्स मैं आपको टॉप तीन बता देता हूँ, ठीक है। जो पहला है वो फ्रांस की कंपनी है लैक्टालिस, इसने पहला स्थान हासिल किया है। नेस्ले ने जो कि स्विट्जरलैंड की है नंबर दूसरा हासिल स्थान किया है, दूसरा स्थान हासिल किया है। और डेयरी फार्मर्स ऑफ अमेरिका ने तीसरा स्थान हासिल किया है। इस रिपोर्ट के जारी करता है राबो बैंक, ठीक है, ये आपने याद रखना है। और राबो बैंक कहाँ की कंपनी है? राबो बैंक जो है इसने ये नीदरलैंड नीदरलैंड की है, ठीक है, जिसने ये रिपोर्ट जारी करा है।
अगला क्वेश्चन है, न्यूरोसर्जरी में प्रतिष्ठित आंस पुरस्कार, ठीक है, आंस पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? सही आंसर है option A doctor Basant Kumar Mishra. Odisha में जन्मे न्यूरोसर्जन डॉक्टर बसंत कुमार मिश्रा को प्रतिष्ठित American Association of Neurological Surgeon के न्यूरोसर्जरी में international life time achievement award से सम्मानित किया गया है। वह computer guided computer guided aneurysm surgery करने वाले दुनिया के पहले सर्जन थे। टोक्यो पैरालंपिक में मरियप्पन थांगवेलु ने पुरुषों की ऊंची कूद में कौन सा पदक जीता है? सही आंसर है ऑप्शन ए रजत पदक जीता है। अगला क्वेश्चन, कहाँ की सरकार ने ग्रामीण महिलाओं के लिए साथ योजना की शुरुआत की है? सही आंसर है ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के ग्रामीण महिला उद्यमियों को बढ़ावा देने के लिए साथ योजना की शुरुआत की गई है। इस योजना के तहत ग्रामीण महिलाएं घरेलू उत्पादन में अपना योगदान दे पाएंगी। टाइम्स एक्सीलेंस अवार्ड 2021 किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन ए सबरना रॉय ने। साहित्यिक कथा लेखक सबरना रॉय को प्रतिष्ठित टाइम्स एक्सीलेंस अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। टाइम्स एक्सीलेंस अवार्ड क्यों दिया जाता है? टाइम्स एक्सीलेंस अवार्ड्स युवा उद्यमियों, नेताओं और इनोवेटर्स को पहचानने, प्रोत्साहित करने और उन्हें मान्यता प्रदान करने के लिए दिया जाता है। अगला क्वेश्चन, दुनिया का पहला plant based smart air purifier जिसका नाम है यू ब्रीथ लाइफ को किस आईआईटी संस्थान ने विकसित किया है? सही आंसर है ऑप्शन बी आईआईटी रोपड़ ने। अनब्रीथ लाइफ स्कूलों, अस्पतालों, कार्यालयों और घरों जैसे इंडोर स्थानों में वायु शोधन प्रक्रिया को बढ़ाता है। इस उत्पाद को दुनिया का पहला अत्याधुनिक स्मार्ट बायोफिल्टर कहा जा रहा है। राजस्थान सरकार ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? सही आंसर है ऑप्शन बी अवनी लेखरा को। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी कि IGCAR के नए निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है option C B Venkat Raman. Next question, Tokyo Paralympic 2020 में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? आंसर इसका option C Avani Lekhara. Next question, अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन 2021 की मेजबानी किस देश ने की है? सही आंसर है ऑप्शन ए भारत ने। PhD chambers of commerce and industries की पर्यावरण समिति की पहल पर अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन 2021 के हिस्से के तौर पर भारत 3 सितंबर 2021 को कार्यक्रम की मेजबानी की है। इस शिखर सम्मेलन भारत की स्वच्छता, स्वच्छ ऊर्जा में परिवर्तन के कार्यक्रम के लिए माहौल तैयार करेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सोलंग त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी अरुणाचल प्रदेश में। यह त्यौहार मुख्य रूप से कृषि आधारित त्यौहार है और यह लोगों की सामाजिक धार्मिक विशेषताओं को भी दर्शाता है। बीजों की बुवाई से लेकर एक समृद्ध फसल की कटाई करने के लिए सोलंग मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रैमन मैग्सेसे पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर इसका फ्रेंड्स ऑप्शन एफ उपयुक्त सभी, doctor Firdausi Qadri, Mohammad Amjad Saqib, Steven Munshi, watchdog, Roberto Ballon. इन फाइव लोगों को फ्रेंड्स रैमन मैग्सेसे पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। रैमन मैग्सेसे पुरस्कार के बारे में जान लेते हैं। रैमन मैग्सेसे पुरस्कार एशिया के व्यक्तियों एवं संस्थाओं को सरकारी सेवा में उत्कृष्ट योगदान, सार्वजनिक सेवा, सामुदायिक नेतृत्व, पत्रकारिता, साहित्य और रचनात्मक संचार, कला, शांति और अंतर्राष्ट्रीय समझ और उभरते नेतृत्व के क्षेत्र में विशेष रूप से उल्लेखनीय कार्य के लिए प्रदान किया जाता है। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, इसे एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। और एग्जाम में क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि रैमन मैग्सेसे पुरस्कार जो है फाउंडेशन, फाउंडेशन द्वारा फिलीपींस के भूतपूर्व राष्ट्रपति रैमन मैग्सेसे की याद में दिया जाता है। फ्रेंड इन्हीं के नाम पे, मतलब फिलीपींस के जो पहले राष्ट्र, भूतपूर्व राष्ट्रपति थे, ठीक है, रैमन मैग्सेसे, इनकी नाम पर ही इस पुरस्कार का नाम पड़ा है और इनकी याद में ही दिया जाता है ये। अगला क्वेश्चन है, द टाइम्स हायर एजुकेशन की रिपोर्ट के अनुसार वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में कौन सी यूनिवर्सिटी शीर्ष पर रही है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। दी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2020 में ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय, जो कि यूनाइटेड किंगडम में है, नंबर एक पे रहा है। टॉप तीन की बात कर लेते हैं। ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय यूनाइटेड किंगडम वाला नंबर एक पे है, California Institute of Technology America वाला नंबर दो पे है और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका में है, नंबर तीन पे है। यह आपने याद रखना है। भारतीय विज्ञान संस्थान आईएसएससी बेंगलुरु को 301 350 की रैंकिंग के बीच रखा गया है, जो शीर्ष 350 रैंकिंग में शामिल एकमात्र भारतीय विश्वविद्यालय है। जारी करता है टाइम्स हायर एजुकेशन, जिसका मुख्यालय है यूनाइटेड किंगडम में। टोक्यो पैरालंपिक 2020 में मनीष नरवाल ने कौन सा पदक जीता है? सही आंसर है ऑप्शन ए स्वर्ण पदक जीता है। 19 वर्षीय भारतीय निशानेबाज मनीष नरवाल ने असाका शूटिंग रेंज में P four mixed 50 metre pistol S H one final में स्वर्ण पदक जीता है। मनीष ने 218.2 अंक हासिल करके पैरालंपिक रिकॉर्ड बनाया और स्वर्ण पदक जीत लिया है। इंटरनेशनल फुटबॉल में सबसे ज़्यादा गोल करने वाले फुटबॉल खिलाड़ी कौन बने हैं? सही आंसर है इसका option B Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ने ईरान के अली देही में 109 गोल का रिकॉर्ड तोड़कर 111 गोल करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो पुर्तगाल देश के हैं और इतालवी फुटबॉल क्लब की तरफ से खेलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद एफएसडीसी की 24वीं बैठक की अध्यक्षता किसने की है? सही आंसर है ऑप्शन सी निर्मला सीतारमन। एफएसडीसी के बारे में जान लेते हैं। वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद इसका फुल फॉर्म होता है, का गठन दिसंबर 2010 में किया गया था। परिषद की अध्यक्षता जो है केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा की जाती है, जो कि हमारे देश की है निर्मला सीतारमन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस 2021 कब मनाया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र हर वर्ष 5 सितंबर को कलकत्ता में हुए मदर टेरेसा के निधन की वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाता है। यह दिन मानवीय संकटों और राष्ट्रों के भीतर मानवीय पीड़ा को कम करने में दान द्वारा निभाई जाने की भूमिका को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड के नए सीएमडी कौन बने हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन बी वर्तिका शुक्ला। कृषि क्षेत्र के लिए आत्मनिर्भर कृषि योजना और बागवानी के लिए आत्मनिर्भर बागवानी योजना किस राज्य की सरकार ने शुरू की है? सही आंसर है ऑप्शन डी अरुणाचल प्रदेश की सरकार ने। अरुणाचल प्रदेश सरकार ने कृषि क्षेत्र में दो महत्वाकांक्षी महत्वाकांक्षी योजनाओं का शुभारंभ किया है, जिनके नाम आत्मनिर्भर कृषि योजना और आत्मनिर्भर बागवानी योजना है। यह इन दोनों योजनाओं में 45% सरकारी सब्सिडी, 45% बैंक कर्ज योजना के मुख्य घटक शामिल हैं। आयुष आपके द्वार अभियान को किस मंत्रालय ने शुरू किया है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी आयुष मंत्रालय ने। आयुष आपके द्वार अभियान को आयुष मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है। इस अभियान के तहत घरों में औषधीय पौधों के रोपण के लिए औषधीय पौधों का निःशुल्क वितरण किया जाएगा। इनमें ऐसे औषधीय पौधे शामिल हैं जो सेहत के लिए फ़ायदेमंद तो हैं ही, साथ ही कई बीमारियों को भी ठीक करने में यह बहुत उपयोगी साबित होते हैं। सर्बानंद सोनोवाल हमारे देश के केंद्रीय आयुष मंत्री हैं, ये आपने याद रखना है। कछुआ संरक्षण के लिए बेहलर टर्टल कंजर्वेशन अवार्ड 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर है option A doctor Shailendra Singh को। भारतीय जीव विज्ञानी डॉक्टर शैलेंद्र सिंह को भारत में तीन रूप में लुप्त प्राय कछुओं की प्रजातियों के विलुप्त की कगार से बचाने के लिए बेहलर टर्टल कंजर्वेशन अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये मोस्ट इंपॉर्टेंट 41 क्वेश्चन करवाए September 2021 से रिलेटेड। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। कम से कम अपने 10 फ्रेंड के साथ भी फ्रेंड्स हमारे चैनल के बारे में डिस्कस करिएगा, ताकि फ्रेंड्स उनको भी इस वीडियो से हमारे उनको भी हमारी वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाए। फ्रेंड्स, ये वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि हमारा ना अलग से चैनल है करंट अफेयर का, जहाँ पे आप डेली करंट अफेयर पढ़ सकते हो बिल्कुल डिटेल में, हर एग्जाम के लिए यूजफुल रहती है हमारी वीडियो। चैनल का नाम है current affairs by Ravi.
यूट्यूब पे जाके फ्रेंड्स आपको सर्च करना है करंट अफेयर्स बाय रवि। ठीक है फ्रेंड्स, हरे रंग का फ्रेंड्स यहाँ पे लोगो लगा होगा करंट अफेयर्स बाय रवि का, इसको अभी आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को फ्रेंड्स जरूर प्रेस करना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और फ्रेंड्स हमारा एक और चैनल है इंग्लिश मीडियम के लिए जिसका नाम है रवि अदिति क्लासेस, रवि अदिति क्लासेस, इस चैनल को भी आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। एक और चैनल है हमारा ट्रेंडिंग जीके के लिए जिसका नाम है ट्रेंडिंग जीके बाय रवि, इसको भी आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और फ्रेंड्स हमारा वेबसाइट भी है जहाँ पे हम जो भी वीडियो डालते हैं उसके नोट्स हम वहाँ पे अपलोड कर देते हैं, यानी पीडीएफ फॉर्म में। तो हमारा वेबसाइट है, आपको गूगल पे सर्च करना है Ravi study I Q G K dot com, Ravi study I Q G K dot com, ये हमारा वेबसाइट है Ravi study I Q G K dot com. यहाँ फ्रेंड्स आपको हर वीडियो के ई नोट्स मिल जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.